नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से हमारे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत। मैं आपका दोस्त विवेक गोगना। आज दोस्तों हम चर्चा करने जा रहे हैं कन्या लगन के बारे में, कैसा रहेगा देवगुरु बृहस्पति का राशि परिवर्तन कुंभ राशि में कन्या लगन के जातकों के लिए। दोस्तों 5 अप्रैल को देवगुरु बृहस्पति अपनी नीच की मकर राशि को छोड़कर शनि की जो मूल त्रिकोण राशि कुंभ है वहां पर गोचर करने जा रहे हैं और ये राशि कन्या लगन के जातक जो हैं उनके सिक्स भाव में पड़ती है। अभी देवगुरु बृहस्पति आपके फिफ्थ भाव पर मकर राशि में गोचर कर रहे हैं, लेकिन 5 अप्रैल को वो आपके चार्ट में कुंभ राशि जो कि सिक्स भाव में पड़ती है वहां पर आ जाएंगे। सबसे पहले तो हम थोड़ा सा देवगुरु बृहस्पति की चाल के बारे में समझ लेते हैं, क्योंकि दिसंबर तक देवगुरु बृहस्पति की चाल काफ़ी तेज रहने वाली है। दोस्तों 5 अप्रैल को देवगुरु बृहस्पति आपके सिक्स भाव में आ जाएंगे कुंभ राशि में। 20 जून को यहीं पर रहते हुए देवगुरु बृहस्पति वक्री अवस्था में हो गए और यहां पर वक्री होते हुए वो 19 सितंबर को वापस आपके फिफ्थ भाव मकर में चले जाएंगे और वहां पर रहते हुए 18 अक्टूबर को वो मार्गी हो जाएंगे और वहां से 18 अक्टूबर को मार्गी चाल चलते हुए 20 नवंबर को दोबारा से आपके कुंभ राशि जो कि सिक्स भाव में पड़ती है आपके चार्ट में, वहां पर वापस आ जाएंगे। ये रहेगी देवगुरु बृहस्पति की काफी तेज स्पीड या उनकी चाल। अब यदि सिंपल भाषा में बात करें कि देवगुरु बृहस्पति लगन से किस भाव में, अपने भावों से किस भाव में जाएंगे, तो नॉर्मली ज़्यादातर किसी भी ग्रह का राशि परिवर्तन हो या हम साप्ताहिक जो गोचर देखते हैं या मासिक गोचर फल देखते हैं, उसमें यही चर्चा होती है कि लगन से ये प्लेनेट इस भाव में चला गया, अपने भावों से इस भाव में चला गया, तो ये रिजल्ट मिलेगा। नॉर्मली सिक्स भाव बीमारी का है। यदि हम लगन से देखेंगे तो हम कहेंगे कि भाई इस समय आपकी हेल्थ नाजुक रह सकती है। फोर्थ भाव का स्वामी है, फोर्थ भाव माता का सुख का भाव है, तो हम कह सकते हैं कि माता की हेल्थ जो है वो खराब रह सकती है क्योंकि वो सिक्स भाव में चला गया। आपके चार्ट में वो सेवन्थ भाव का स्वामी है, हम कहेंगे कि वो सेवन्थ भाव से ट्वेल्व मतलब सिक्स भाव में चला गया और सेवन्थ भाव हमारे वैवाहिक जीवन का या पार्टनरशिप भी बिजनेस का होता है, तो वहाँ भी दिक्कत परेशानियों का सामना करना जातक को पड़ सकता है। ये नॉर्मल चर्चा है। उसके बाद वैदिक एस्ट्रोलॉजी में दृष्टियाँ आ जाती हैं। दृष्टियाँ संबंध कि सिक्स में गोचर करते हुए उसकी दृष्टि टेंथ भाव पर पड़ेगी, कर्म भाव को वो अप कर देगा। दृष्टि उसकी ट्वेल्व भाव पर पड़ेगी, खर्चों का भाव है, विदेशों का भाव है, तो विदेशों से संबंधित कोई ना कोई जातक नौकरी कर सकता है या नौकरी प्राप्त हो सकती है, क्योंकि सिक्स भाव नौकरी का है। सिक्स भाव बीमारी का, ट्वेल्व भाव खर्चों का, हॉस्पिटल का, तो इन सब चीज़ों में बढ़ोतरी होगी। और ट्वेल्व भाव जो है वो लगन से यदि देखें तो कंसीडर करेंगे तो फर्स्ट सिक्स एंड ट्वेल्व का कॉम्बिनेशन बनाकर कि हाँ हेल्थ खराब होगी, खर्चों में वृद्धि होगी। इसके बाद यदि हम देखें नाइन्थ एस्पेक्ट तो वो सेकंड भाव पर जाएगा, तो हम कह सकते हैं जी वो सिक्स भाव में बैठा हुआ है, नौकरी के द्वारा पैसा आ जाएगा क्योंकि सेकंड भाव पैसे का है, सिक्स भाव कर्जे का है, यदि कोई कर्जा लेना चाह रहे हैं तो आपको कर्जा मिल जाएगा। ये नॉर्मल प्रेडिक्शन है। लेकिन जैसे कि मैं हमेशा कहता हूं कि कोई भी प्लेनेट हो दोस्तों, जब वो गोचर में किसी भाव पर नक्षत्र गोचर करता है, किसी भाव में, किसी राशि में, तो वो उस भाव को, उस राशि के गुणों को और प्लस वो जिस नक्षत्र पर गोचर करता है उसको लेकर ही रिजल्ट देता है। अब आपके चार्ट में देवगुरु बृहस्पति की क्या पोजीशन है मुझे नहीं पता, मैं यहां पर सिर्फ आपसे देवगुरु बृहस्पति के जो गोचर है, किन भावों का स्वामी है, किस नक्षत्र पर जाएगा, कब कब जाएगा, कब वक्री कब मार्गी होगा, उस सब की चर्चा करूंगा। तो सबसे पहले आप सब दोस्तों से, मित्रों से कहना चाहूँगा, खासकर उन दोस्तों से जो पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल पर आए हैं और ये वीडियो देख रहे हैं, यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल का बटन नहीं दबाया तो दबा दीजिए, ताकि जो भी वीडियो हम अपलोड करें यूट्यूब पर, चाहे वो वैदिक एस्ट्रोलॉजी हो या फिर केपी एस्ट्रोलॉजी हो, आप उसे मिस ना करें दोस्तों। इसके अलावा यदि आपकी भी कोई क्वेरी हो तो आप दिए हुए व्हाट्सअप नंबर पर हमें मैसेज कर सकते हैं, फीस एप्लीकेबल रहेगी। तो चलिए दोस्तों चर्चा शुरू करते हैं देवगुरु बृहस्पति के राशि परिवर्तन की। देवगुरु बृहस्पति की चाल के बारे में हम समझ चुके हैं, उनके भावों के बारे में हम समझ चुके हैं। अब बात करते हैं कि देवगुरु बृहस्पति 5 अप्रैल को जब आएंगे कुंभ राशि में तो वो किस नक्षत्र पर होंगे। कुंभ राशि में दोस्तों मंगल का धनिष्ठा नक्षत्र के जो लास्ट दो चरण है वो पड़ते हैं। मंगल के बाद राहु का जो नक्षत्र शतभिषा है उसका चारों चरण इसी राशि में पड़ते हैं। देवगुरु बृहस्पति का खुद का नक्षत्र पूर्व भाद्रपद, उसके पहले तीन चरण भी इसी राशि में पड़ते हैं। लेकिन इकतीस दिसंबर तक देवगुरु बृहस्पति अपने नक्षत्र पर गोचर नहीं करने वाले। वो 5 अप्रैल को धनिष्ठा नक्षत्र पर गोचर शुरू करेंगे। उसके बाद 20 मई से लेकर 24 जुलाई तक शतभिषा नक्षत्र पर गोचर शुरू करेंगे, जो कि राहु का नक्षत्र बनता है। और उसके बाद क्योंकि वो यहीं पर होंगे, कुंभ में होंगे और वक्री अवस्था में होंगे, तो यहाँ पर भी वो राहु के बाद दोबारा से धनिष्ठा नक्षत्र पर गोचर शुरू कर देंगे। फिर वो मकर में जाएंगे, वहाँ भी धनिष्ठा नक्षत्र के जो पहले दो चरण हैं वहाँ पर पड़ते हैं, तब भी वो धनिष्ठा नक्षत्र पर गोचर करेगा। उसके बाद फिर वो मार्गी होंगे, मार्गी होकर दोबारा से वो 20 नवंबर को आपके फिर सिक्स भाव में आएंगे। मतलब 20 मई से 24 जुलाई तक वो राहु के नक्षत्र पर गोचर करेंगे और बाकी के समय में देवगुरु बृहस्पति कुंभ में रहेंगे, मकर में रहेंगे, लेकिन गोचर उनका धनिष्ठा नक्षत्र जो कि मंगल का है उसी पर रहने वाला है। और मंगल आपके चार्ट में थर्ड भाव और एट भाव का स्वामी है दोस्तों। और जब 5 अप्रैल को देवगुरु बृहस्पति एंटर करेंगे उस समय अब मंगल की पोजीशन भी हम साथ में देखेंगे, कब कब किस भाव में वो मूव हो रहा है। तो मंगल उस समय आपके टेंथ भाव पर उसकी जो है मूवमेंट होगी। तो देखिए दोस्तों, अब यदि हम बात करें 5 अप्रैल को देवगुरु बृहस्पति मंगल के धनिष्ठा नक्षत्र पर गोचर करेंगे और मंगल जो है एनर्जी का कारक है। और आपके चार्ट में जैसे मैंने कहा कि थर्ड भाव और एट भाव का स्वामी होकर मंगल जो है टेंथ भाव पर गोचर करेगा और उसकी दृष्टि लगन फोर और फिफ्थ भाव पर भी रहेगी। छोटे भाई बहनों से, मित्रों से, पड़ोसियों से वाद विवाद हो सकता है, इसलिए चाहे उनसे हो या किसी और का वाद विवाद चलता हो, आप बीच में ना पड़ें, आपके लिए ये सही रहेगा। इसके अलावा आपकी हेल्थ पर भी इस सब चीज़ों का जो गोचर है या गुरु ग्रह का गोचर है उनको मिलाकर देखें तो आपकी हेल्थ को भी यहाँ पर दिक्कत दिखाई दे रही है। किसी लिटिगेशन में आप इस समय फंस सकते हैं क्योंकि देवगुरु बृहस्पति का गोचर सिक्स में हो रहा है, मंगल जो है आपके एट भाव पर गोचर करेगा और टेंथ भाव नेम फेम का होता है। तो यहाँ पर किसी ना किसी लिटिगेशन में फंस सकते हैं। ये मैं नक्षत्र की बात कर रहा हूँ, लेकिन उस समय किसी ना किसी उप पर भी गोचर करेगा। और जब यदि वो सूर्य के उप पर गोचर करेगा, सूर्य आपके चार्ट में ट्वेल्व भाव का स्वामी है, तो देखिए लगन से सिक्स एट ट्वेल्व और साथ में टेंथ भाव जुड़ेगा, तो इससे आपके नेम फेम को कुछ ना कुछ नुकसान हो सकता है। संतान पक्ष से चिंता बनी रहेगी इस समय। जो जातक नौकरी के लिए इंटरव्यू देंगे उनको सफलता मिलती दिख रही है और सर्च के कामों में शामिल जातकों को भी देखिए यहाँ पर सफलता मिलती दिख रही है और साथ में नेम फेम की वृद्धि भी दिख रही है। लेकिन एक बात मैं कहना चाहूँगा दोस्तों, वाहन इस समय धीरा चलाइए क्योंकि देवगुरु बृहस्पति आपके चार्ट में फोर्थ भाव के स्वामी हैं और मंगल आपके एट भाव का स्वामी है जो कि एक्सीडेंट, चोट आदि का होता है। सिक्स भाव जो होता है वो डिजीज या बीमारी का होता है। तो वाहन जो है इस समय आपको बड़ी सावधानी से चलाना पड़ेगा।
यदि आप इस समय किसी तरह का कर्ज लेने के बारे में सोच रहे हैं या कर्ज के लिए अप्लाई किया हुआ है तो इस समय में आपको निराशा का सामना करना पड़ेगा और उसका कारण होगा आपके डॉक्यूमेंट पूरे नहीं होंगे। मंगल आपके थर्ड भाव का भी स्वामी बन रहा है, जो कि डॉक्यूमेंट का भाव होता है, और एट भाव का वो साथ में स्वामी है, इसलिए वो चीज़ें यहाँ पर नहीं दिख रही। नॉर्मल शिक्षा ले रहे जो जातक हैं उनको परेशानी का सामना करना पड़ेगा, लेकिन जो जातक किसी तरह की व्यावसायिक शिक्षा ले रहे हैं, क्योंकि सिक्स और टेंथ भाव भी आ रहा है, उनको सफलता मिलती दिख रही है। नौकरी या व्यापार से संबंधित यात्रा यदि आप करेंगे, इस समय परेशानी और दिक्कतों के साथ यहाँ पर आर्थिक लाभ मिलता हुआ दिखाई दे रहा है दोस्तों। इसके अलावा 20 मई को, 20 मई से 24 जुलाई तक, ठीक है, तो देवगुरु बृहस्पति वक्री होंगे, लेकिन रहेंगे आपके सिक्स भाव में ही, कुंभ राशि में। लेकिन 20 मई से 24 जुलाई तक, जैसे मैंने कहा कि शतभिषा नक्षत्र पर गोचर करेंगे और वो नक्षत्र राहु का है और राहु आपके नाइन्थ भाव पर है या उस समय होगा। इस समय राहु की जो युति है वो सूर्य के साथ भी होगी, शुक्र के साथ भी होगी और बुध से भी होगी। जैसे हमेशा मैं कहता हूं कि राहु केतु जो होते हैं दोस्तों, वो जो प्लेनेट उनके साथ युति में होता है उसका रिजल्ट देते हैं या उसको भी वो प्लेनेट को रिप्रेजेंट करते हैं। तो जो रिजल्ट वो प्लेनेट देंगे उसको जो राहु है वो खुद देगा। तो यहाँ पर देखिए कि उसकी युति सूर्य से, शुक्र से, बुध से है। अब गुरु का नक्षत्र द्वारा जो संबंध बनेगा वो लगन से बनेगा, सेकंड से बनेगा, नाइन से, टेन से, ट्वेल्व से भी होगा। व्यापार में हो, नौकरी में हो, इस समय अच्छा खासा आर्थिक लाभ होगा। साथ में आपकी प्रमोशन यदि आप देख रहे हैं तो वो भी हो जाएगी। राजनीति हो या सामाजिक क्षेत्र हो, पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी आपकी। जैसे मैंने कहा गुरु first, second, six, seven, nine, ten and twelve का की वजह से यहाँ पर आपको प्रॉपर्टी की कोई ना कोई खरीदारी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। मतलब एक अच्छी खासी, क्योंकि गुरु ग्रह खुद एक अच्छा प्लेनेट है, तो अच्छी खासी और बढ़िया इन्वेस्टमेंट आप यहाँ कर सकते हैं। जिसके अलावा और क्या हो सकता है, बहुमूल्य वस्तुओं का द्वारा भी, या बहुमूल्य वस्तुएं जैसे सोना चांदी ऐसी, इन सब चीज़ों में भी आप इस समय इन्वेस्टमेंट करते दिखाई दे रहे हैं। इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करने वाले जो जातक हैं उनको भी आर्थिक लाभ मिलता दिखाई दे रहा है। लेकिन मैरिड लाइफ ठीक ठाक ही रहेगी दोस्तों। किसी भी कारण से जीवन साथी से यहाँ पर अलगाव या दूरी दिख रही है। हेल्थ नाजुक यहाँ पर भी रह सक, रहेगी, लेकिन हाँ चिंता की कोई बात नहीं। कुल मिलाकर आर्थिक दृष्टिकोण से 20 मई से 24 जुलाई तक का समय जो है आपके लिए अच्छा रहेगा। 24 जुलाई से 19 सितंबर तक देवगुरु बृहस्पति कुंभ राशि में रहते हुए ही मंगल के नक्षत्र पर गोचर करेंगे। और मंगल जैसे मैंने कहा थर्ड एट का स्वामी होकर आपके उस समय सिंह राशि जो कि ट्वेल्थ भाव पर पड़ती है वहां पर गोचर करेंगे और 3 डिग्री मतलब 29 सितंबर तक सिंह में रहेंगे। उसके बाद वो कन्या में आपके लग्न में आ जाएंगे और वहां पर वो 3 डिग्री तक अपना जो गोचर होगा मंगल का उसका भी रिजल्ट वो देंगे।
अब देखें गुरु सेवंथ भाव का स्वामी होकर सिक्स्थ में और नक्षत्र द्वारा थ्री एट ट्वेल्व से जुड़ेगा। तो सेवंथ भाव मैरिड लाइफ का, पार्टनरशिप बिजनेस का। अब जिन जातकों के जन्म चार्ट में मैरिड लाइफ में परेशानी दिख रही है या डिवोर्स दिख रहा है, या जिनके चार्ट में जन्म चार्ट की बात कर रहा हूँ, पार्टनर सेवंथ भाव पार्टनरशिप बिजनेस को भी आ, दिखाता है। तो यदि पार्टनरशिप बिजनेस में जन्म चार्ट में भी दिखाई दे रहा है कुछ ना कुछ गलत है, मान लीजिए एट भाव आ रहा है, ट्वेल्व भाव साथ में आ रहा है, तो इसका मतलब है कि जातक यदि जीवन में पार्टनरशिप बिजनेस करेगा और गोचर जब उस इस तरीके से बन जाएगा, ये भाव एक्टिवेट हो जाएंगे, तो बंदे की जो पार्टनरशिप बिजनेस है वो टूट जाएगा। तो जिन जातक के जन्म चार्ट में चाहे वो मैरिड लाइफ हो या पार्टनरशिप बिजनेस यदि खराब है जन्म का, तो इस समय में उनको जो है अशुभ फल मिलेंगे दोस्तों। इस समय अपने वैवाहिक जीवन को बचाने के लिए, क्योंकि मंगल के नक्षत्र पर गोचर करेगा, मंगल आप जानते हैं कि गुस्से का जो है उसको रिप्रेजेंट करता है, लड़ाई झगड़े को रिप्रेजेंट करता है, वाद विवाद को रिप्रेजेंट करता है, तो इन सब चीज़ों में आपको संयम रखने की आवश्यकता होगी दोस्तों। अब देखिए, कोई नई इन्वेस्टमेंट इस समय आप ना करें तो आपके लिए अच्छा होगा। कोई सौदा या समझौता या एग्रीमेंट के टूटने से भी यहाँ पर वाद विवाद उत्पन्न होता दिखाई दे रहा है। जॉब करने वालों को परेशानी दिक्कतों का सामना करना यहाँ भी पड़ेगा। सीधे सी मतलब बता देता हूँ आपको मैं कि वो जिस नक्षत्र पर गोचर करेगा दोस्तों, वो मंगल, वो एट भाव का स्वामी है, सीधी सी बात। तो एट भाव दिक्कत का, परेशानियों का, रुकावटों का, बनते हुए कामों का, चोट, एक्सीडेंट, सर्जरी, डीफेम, इन सब चीज़ों का होता है। अचानक से लाभ भी देता है, लेकिन लाभ तब देगा जब वो सेकंड से, सिक्स से या इलेवन या टेन से जुड़ेगा। तो जब नहीं जुड़ेगा तो वो परेशानियां जिन जिन भावों से वो संबंध बनाएगा उनसे आपको परेशानी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा ही पड़ेगा। अब देखिए, आपके कार्यभार में यहाँ पर वृद्धि होती दिखाई दे रही है, जिसकी वजह से आपको मानसिक परेशानी झेलनी पड़ेगी। कुल मिलाकर कहूँ तो 24 जुलाई से लेकर 29 सितंबर तक का समय जो है मानसिक तनाव से भरा रहेगा। आर्थिक दृष्टिकोण से समय जो है मिला जुला रहेगा। पारिवारिक सुख में कमी दिखाई देगी। वाहन ध्यान से चलाइए, खर्चों पर कंट्रोल रखें या सोच समझकर खर्चे करें। 19 सितंबर से 20 नवंबर तक देवगुरु बृहस्पति जो है मकर में चले जाएंगे, जो कि आपके फिफ्थ भाव में पड़ता है, और रहेंगे मंगल के नक्षत्र पर। अब मंगल जो होगा उसका गोचर जो होगा वो आपके लगन भाव पर होगा, आपके सेकंड भाव पर होगा और आपके थर्ड भाव से भी उसका गोचर होगा। थर्ड एट का वो स्वामी है ही है। तो अब क्या होगा, जब तक ये लगन में रहेगा, हेल्थ, मैरिड लाइफ, संतान पक्ष, पार्टनरशिप, बिजनेस जो है नाजुक रहेगा। जब मंगल सेकंड भाव पर गोचर करेगा तो अचानक से देखिए, अब एट भाव का स्वामी है मंगल और खुद एट भाव सेकंड भाव पर गोचर करेगा, और जो गुरु है वो सेकंड सिक्स भाव पर गोचर करेगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर अचानक से आपको आर्थिक लाभ मिलता दिखाई दे रहा है। आर्थिक हाल हालत जो है आपके इस समय सुधरेंगे, लेकिन परेशानी बनी रहेगी रहेगी क्योंकि मंगल एट भाव का स्वामी है। पार्टनरशिप बिजनेस से, जीवन साथी से, माता से, नौकरी से, कर्ज से, पैतृक रूप से, इंश्योरेंस के रूप से आपको आर्थिक लाभ यहाँ पर मिलता दिखाई दे रहा है। इसके बाद मंगल थर्ड में चला जाएगा। अब वो थर्ड के कम्युनिकेशन का, छोटे भाई बहनों का, यात्रा आदि का वो कारक है और मंगल खुद एट भाव का स्वामी है। तो इन सब चीज़ों से आपको परेशानी अब फिर दिखाई देगी। कुछ जातक यहाँ पर जो किराए के मकान पर रह रहे हैं या अपने ही मकान में रह रहे हो, किसी ना किसी वजह से घर में तब्दीली या घर आप छोड़ेंगे, क्योंकि मंगल जो है, गुरु जो है हैज ए प्लेनेट फोर्थ भाव का स्वामी है और जिसके नक्षत्र पर गोचर करे वो थर्ड भाव, मतलब फोर से ट्वेल्व भाव है, तो फोर भाव क्या प्रेजेंट स्टे, तो वहां से आपकी दूरी दिखाई दे रही है। यात्रा हो सकती है, प्रॉपर्टी सेल कर सकते हैं आप, क्योंकि फोर से वो ट्वेल्व है। और इस यात्रा से हाँ यदि हाँ एक चीज़ और कहूँगा कि लेकिन यदि आपका जीवन साथी यात्रा करता है, क्योंकि उस उनकी भी यात्रा यहाँ पर दिखाई दे रही है, वो इसलिए दिखाई दे रही है कि सेवन्थ भाव से थर्ड भाव जो है वो नाइन्थ बनता है, फोर भाव जो है टेन बनता है। तो इसका मतलब आपके जीवन साथी को, और एट भाव जो है सेवन भाव से सेकंड बनता है, बैंक बैलेंस जीवन साथी का, चाहे आपका पार्टनरशिप जो बिजनेस जिससे कर रहे हैं वो आपका पार्टनर या आपका जीवन साथी, यहाँ पर उनकी यात्रा होती दिख रही है और उस यात्रा से उनको लाभ होता दिख रहा है। इवन इसके अलावा यदि आपका जीवन साथी के पास नौकरी नहीं है तो उनको इस समय में नौकरी मिल सकती है, लेकिन खुद की नौकरी खतरे में रहेगी। इसके अलावा मैरिड लाइफ में अब थोड़ा सा सुधार देखने को मिलेगा, लेकिन संतान पक्ष से चिंता यहां पर भी बनी रहेगी। 20 नवंबर से देवगुरु बृहस्पति दोबारा से जो है आपके सिक्स भाव में चले जाएंगे। अब देखिए, मैंने यहाँ कहा संतान पक्ष से चिंता बनी रहेगी, वो इसलिए क्योंकि फिफ्थ भाव पर 20 नवंबर से पहले जब वो मकर पर गोचर करेगा वो फिफ्थ भाव है, वहां का वो कारक भी है, लेकिन उसकी एक राशि जो है फोर भाव में पड़ती है जो कि फिफ्थ से ट्वेल्व बनता है, और खुद मंगल एट भाव का स्वामी है, तो इस वजह से जो है संतान पक्ष से परेशानी दिख रही है। अब वो जब सिक्स में चला जाएगा तो फिफ्थ का स्वामी, फोर का स्वामी सिक्स में चला गया, ठीक है, और उसका जो युति है वो हैज ए नक्षत्र द्वारा एट भाव से भी जुड़ेगा। तो इसका मतलब संतान पक्ष की चिंता तो देवगुरु बृहस्पति आपकी दूर करने वाले नहीं है, चाहे वो अपना कुंभ राशि पर गोचर करे, चाहे वो मकर राशि पर गोचर करे। मैरिड लाइफ में उतार चढ़ाव देखने को मिला, कुछ समय के लिए अच्छा, कुछ समय के लिए बुरा। आर्थिक दृष्टिकोण भी मिलता जुलता दिखाई दे रहा है। बीस नवंबर से देवगुरु बृहस्पति जो हैं सिक्स में आ जाएंगे। अब यदि आपने नौकरी, जो कि मैंने कहा था खतरे में रहेगी, या नौकरी आपने उस समय छोड़ दी, तो इस समय आपको दोबारा से नौकरी मिल जाएगी दोस्तों।
आर्थिक हालत में अब सुधार होना शुरू हो जाएगा। मैरिड लाइफ हो, संतान हो, कर्ज मिलने में यहाँ पर भी मुश्किल दिखाई दे रही है। कुल मिलाकर कहूँ, कन्या लगन के जो जातक हैं उनको देवगुरु बृहस्पति का जो गोचर है आर्थिक दृष्टिकोण से 20 मई से लेकर 24 जुलाई तक बहुत बढ़िया रहने वाला है। बाकी का जो समय है दोस्तों, मिला जुला आपको रिजल्ट मिलेगा। हेल्थ आपकी सही रहेगी, चिंता की कोई बात नहीं है। मैरिड लाइफ हो, व्यापार हो, नौकरी हो या कर्ज लेना हो, इन सब चीज़ों में कुछ ना कुछ उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा। हाँ, कुछ ना कुछ आप अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट 5 अप्रैल से लेकर 20 मई के बीच में कर सकते हैं, सोना चांदी या प्रॉपर्टी के ऊपर। खर्चों को आपको कंट्रोल रखना होगा। तो दोस्तों ये थी जानकारी, क्योंकि मेरा मतलब सिर्फ ये होता है कि हम कोई भी इंसान हो, कोई भी एस्ट्रोलॉजर हो, मैं बिल्कुल बेबाक कहता हूँ, कोई किसी के हालत नहीं सुधार सकता। एस्ट्रोलॉजी का मतलब होता है कि सिर्फ और सिर्फ हम भविष्य में देख सकें, ये समय अच्छा रहेगा, ये समय खराब रहेगा, उस हिसाब से हमें अपनी प्लानिंग बनाकर चलनी होती है। एक्चुअल एस्ट्रोलॉजी दोस्तों ये है। तो आशा करता हूँ ये वीडियो, ये चर्चा आपको अच्छी लगी। अच्छी लगी तो कमेंट बॉक्स खुला है, वहाँ पर अपना विचार दे सकते हैं। वीडियो को आप लाइक कीजिए, जो आपके दोस्त मित्र हैं एस्ट्रोलॉजी में रुचि रखते हैं, यदि आपको यह चर्चा अच्छी लगी तो इसका लिंक आप उनके साथ शेयर कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं एक और नई जानकारी को लेकर, तब तक के लिए नमस्कार।